रूस युक्रेण युद में अमेरिका और ब्रिटेन जैसे पशिमी देशों के अलावा फ्रांस सहीद अन्य नेटो देश युक्रेण के समर्थन में है इसके अलाबा जॉर्जिया सहित कुछ अन्य ऐसे देश भी उक्रेन की मदद कर रहे हैं जिनके भविश्य में नेटो सदस्य बनने की संभावना है हाली में फ्रांस और जॉर्जिया से बाल्टिक राजियों ने भी उक्रेन की मदद के लिए अपने लड़ाकों को उक्रेन की धर्ती पर भेजा है इसको लेकर रूस के पूरो राश्टपती दिमित्री मेद्वदेव ने गुरुवार को अपनी आपत्ती जाहिर की है मददेव ने कहा कि अगर नेटो सैनिकों को रूसी सैनिकों के खलाफ लड़ने के लिए उक्रेन में तनात किया जाता है तो उनकी हत्या के बदले इनाम दिया जाना चाहिए रूसी बिजनस्मेन और एक्टिविस्टों ने भी उक्रेन को मदद के रूप में उसके पश्चमी सायोगी से मिले टैंकों को नश्ट करने के लिए इनाम निर्धारित किया है मेद्वदेव ने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट में उक्रेन के पश्चमी समर्थकों पर निशाना साथते हुए तर्ग दिया कि अगर वे मानते हैं कि उक्रेन में विलेशी सेना भेजने से कोई खत्रा नहीं होगा तो वे दुनिया को मुर्ख बना रहे है उनका दावा है कि अगर नेटो सैनिक उक्रेन पहुच जाते हैं तो वे गयर लड़ाकों भुमिकाओं तक की सीनित नहीं रहेंगे मेद्वदेव का कहना है कि उक्रेन पहुचने के बाद नेटो सैनिक उक्रेन का हिस्सा بن जाएंगे जो हमारे खिलाफ लड़ रहा है उन्होंने ये भी कहा कि अगर ऐसा होता है तो उनके साथ भी दुश्मन जैसा ही वेवार करना होगा आपको बता दें कि युकरेन की धर्ती पर इलेटो सैन्कों को भेजने का विचार फ्रांस के राश्टपती इमेन्वल मैक्रो ने रखा था हाला कि उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि फिलाल फ्रांस की ऐसी कोई योजना नहीं है इस बीच खबर ये भी आ रही है कि बुद्वार को रक्षा प्रमुकों के बीच फोन पर बाचीत के दौरान रूसी रक्षा मंत्री सरगेई शोईगू ने अपने फ्रांसीसी समकक्ष सेबेस्टिन लेकोर्नू को चेतावनी दी कि युक्रेण में फ्रांसीसी सैनिकों को भेजने के विनाश्कारी परिडाम होंगे रूस ने भी चेतावनी दी कि युक्रेन में नेटो सैनिकों को तैनात करने से नेटो सैनिक भी रूस के निशाने पर पहुँच जाएंगे रूसी राश्टपती ब्लादमिर पुतिन पहले ही चेताउनी जारी कर चुके हैं कि युक्रेन की धर्ती से युद्ध लड़ने वाले सभी लोग रूस के लिए वैलिट टार्गेट होंगे हाला कि रूस के पुरुराश्टपती की चेताउनी का युक्रेन और उसके मददगारों पर क्या असर पड़ता है ये तो वक्त बताएगा लेकिन अगर रूसी चेताउनी से युक्रेन के मददगार पीछे रटते हैं तो ये तय है कि युक्रेन युद्ध हार जाएगा और हो सकता है कि रूस की रणिती यहीं हो कि उसकी धमकी से बाकी लोग पीछे हट जाएं और वो आराम से युक्रेन पर अपनी मनमानी कर सके।